Welcome back friends. चलिए पिछले दिन जो हम लोग देखे थे DISPLACEMENT और SPEED, तो उसके PROBLEMS, कुछ PROBLEMS हम लोग आज करेंगे। तो देखिए पहला प्रॉब्लम क्या है, a car travels at a speed of 30 kilometre per hour और for half of its time travelled and 40 kilometre per hour for the remaining half of the time. What is the average speed of the car. अच्छा देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए जो मतलब आसान सा टेक्निक है वो क्या है, जो प्रॉब्लम में कहाँ जाएगा हम लोग थोड़ा ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, पहले से ही सो एकदम एक एक डेटा लेके। तो एक कार ट्रैवल्स मान लेते हैं इधर से इधर तक एक कार गया है, ये वाला क्या है, एक car travels at a speed of 30 kilometre per hour for half of its time. मानते हैं टोटल जो टाइम था ये वाला एक टी टाइम में एक गाड़ी गया था, ठीक है, वो अब उसमें से आधा टाइम मतलब टी बाई टू और ये वाला हो गया टी बाई टू। तो आधा टाइम जो है ये लेंथ, ये लेंथ ऐसा नहीं है कि ये डिस्टेंस है, ये टाइम का एक मैंने लाइन ड्रॉ किया है, ठीक है। तो फुल जो मतलब टाइम ट्रैवल्ड है उसका आधा गया था 30 किलोमीटर पर आवर SPEED से और आधा गया था बोल रहा है चोल 40 किलोमीटर पर आवर SPEED से, ठीक है। अब बोला है एवरेज SPEED गाड़ी का कितना है, तो देखिए एवरेज SPEED का फॉर्मूला क्या है, हम लोग पिछले दिन देखे थे L one plus L two by T one plus T two, ठीक है। अब एल वन लेंथ मतलब क्या, सपोज ये वाला जो लेंथ है एल वन जो ये वाला ट्रैवल हुआ था, और सपोज ये वाला है एल टू, ठीक है। तो एल वन हम लोगों का क्या हो जाएगा, एल वन हम लोगों का आ जाएगा, सपोज ये वाला हम लोग ले रहे हैं T by two hour, ये भी टी बाई टू आवर, तो एल वन हो जाएगा thirty into T by two, ये हो जाएगा ना, ये जो हम लोग का S equals to V T वाला जो फार्मूला है, S equals to V T वाला जो फार्मूला है, ठीक है, ये वाला जो जितना ट्रैवल कर रहा है लेंथ, अच्छा, तो ये आ जाएगा हम लोगों का फिफ्टीन टी, ठीक है, सॉरी फिफ्टीन टी। अच्छा, और एल टू हम लोगों का क्या आ जाएगा, सिमिलरली एल टू आ जाएगा forty into T by two, ये वाला जो लेंथ था, ठीक है, आधा आधा। तो देखिए पहले हम लोग ड्रॉ कर लिए थे टोटल टाइम, अब उस टाइम का, तो उस टाइम में आधा जो टाइम था उस टाइम में पार्टिकल गया था एल वन, अब जो आधा टाइम बचा था उस टाइम में गया था एल टू, तो एल वन एल टू हम लोगों को मिल गया, ये वाला हो गया ट्वेंटी टी, ठीक है। तब इधर एवरेज SPEED फार्मूला में बिठा देंगे, ठीक है। तो एल वन हो जाएगा हम लोगों का fifteen T plus L two हम लोगों का twenty T by T one, T one मतलब हम लोगों का ये वाला पहला पार्ट, ये वाला टी वन, ये वाला टी टू पकड़ लेते हैं। अब टी वन क्या, टी वन मतलब T by two, T one मतलब टी बाई टू, और टी टू या टी टू, टी टू मतलब टी टू मतलब भी टी बाई टू, ठीक है, तो टी कॉमन ले लेते हैं, फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी बच गया। इधर से भी देखिए टी कॉमन आ जाएगा तो आधा प्लस आधा, ठीक है, टी टी क्रॉस कर दीजिए, इधर नीचे हो गया वन, ये हो गया थर्टी फाइव, ये हो गया एवरेज SPEED. SPEED है तो यूनिट क्या हो जाएगा, यूनिट हो जाएगा किलोमीटर पर आवर। ठीक है, ये है हम लोगों का आंसर। ठीक है, अब देखिए यही जो प्रॉब्लम है इसको ध्यान से कीजिएगा, ये तो आसान ही है, आसान भी लगा। और एक दूसरा प्रॉब्लम देखते हैं, देखिए ये वाला क्या है, ये car travels half of its trajectory. देखिए ये वाला क्या था, half of its, half of its travel thirty kilometre per hour, half of its time travel. ठीक है, और ये वाला देखिए हाफ ऑफ इट्स ट्रैजेक्टरी, मतलब सेम ही होगा, पर ये वाला पहले टाइम था, अभी जो ट्रैजेक्टरी मतलब जितना तक गया था, जितना पाथ था उसका आधा। ठीक है, तो टोटल अगर ये वाला टोटल पाथ एल होगा तो वाला ये वाला होगा एल बाई टू, ये वाला होगा एल बाई टू। देखिए हमने अभी पूरा प्रॉब्लम भी नहीं पढ़ा है, पर क्या कोशिश कर रहे हैं, जो प्रॉब्लम है उसको ड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे क्या होगा, आपके सामने ना एक इमेज आ जाएगा। जब आपके सामने एक इमेज आ जाएगा ना तो मतलब आपको सब इक्वेशन हो कुछ भी हो याद आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि हम लोग कुछ भी मतलब वॉइस रिकॉर्डिंग हम लोगों के दिमाग में सेट नहीं होता है, हम लोग सब कुछ आँख से देखते हैं ना, तो वही वाला इमेज हम लोगों को दिमाग में छप जाता है। तो देखिए आसान होता है उससे। अच्छा, तो एक, एक car travels half of its trajectory at a speed of thirty kilometre per hour, मतलब इतना जो गया था तब SPEED कितना था, thirty kilometre per hour, and rest मतलब बाकी आधा, बाकी आधा जो लेंथ था, और पिछले वाला प्रॉब्लम में था बाकी आधा टाइम, अभी बाकी आधा लेंथ गया चालीस किलोमीटर पर आवर। ठीक है, इस हिसाब से। अब what is the average speed, अब देखिए प्रॉब्लम ऑलमोस्ट सेम है पर थोड़ा टेक्निकली डिफरेंट है। अब एवरेज SPEED इस केस में क्या होगा, फॉर्मूला तो वही है, L one plus L two by T one plus T two. ठीक है, सेम सेम प्रॉब्लम सेम ही होगा। अच्छा अब देखिए, तो अभी इस केस में हम लोगों को एल वन मालूम है, एल टू मालूम है, ये वाला एल है, एल टू मालूम है, पर हम लोगों को टी वन टी टू चाहिए। तो देखिए, तो टी वन क्या हो जाएगा, टी वन हो जाएगा एल वन बाई थर्टी, इतना घंटा आवर हो जाएगा, और टी टू हो जाएगा हम लोगों का एल टू बाई फोर्टी, इतना घंटा हो जाएगा। ठीक है, एल वन बाई थर्टी मतलब एल वन मतलब क्या, L by two by thirty मतलब हम लोगों का आ जाएगा एल बाई सिक्सटी आवर, और सिमिलरली ये वाला आ जाएगा L by two by forty मतलब एल बाई एट्टी आवर। ठीक है, तो बिठा देते हैं, एल वन मतलब हम लोगों का आ जाएगा एल वन तो एल वन ही है, एल टू एल टू ओ, हाँ हाँ एक तो हम लोग कर ही सकते हैं। ठीक है, आगे करते हैं। टी वन देखिए, टी वन हम लोगों का आ जाएगा एल बाई सिक्सटी sixty plus L by eighty equals to L one मतलब L by two L by two, तो L by two plus L by two, L common ले लीजिए, one by sixty plus one by eighty आ गया, ठीक है। यूनिट आप पहले से ही लिखना चाहेंगे, लिखना कोशिश करेंगे तो ही अच्छा है, ठीक है, वो आदत भी रहेगा। SPEED है ना तो वही किलोमीटर पर आवर आ जाएगा, पहले से लिखना ठीक है। अच्छा, तो ये वाला एल एल हो जाएगा, आधा आधा वन हो जाएगा, मतलब सिर्फ यही पोर्शन बचेगा, यही पोर्शन। तो नी-, ऊपर आ जाएगा हम लोग का sixty into eighty by sixty plus eighty, तो ये कैलकुलेट करेंगे तो हम लोगों का आ जाएगा वन फोर्टी नीचे, उधर सिक्सटी इंटू एट्टी, ठीक है। तो ये काटा-कुटी हो जाएगा, तो दो से सात, दो से हम लोग का चार, दो सौ चालीस बाई सेवन, मतलब हम लोग का चाहता है अपना वो thirty four point, thirty four point कुछ आ जाएगा, थ्री किलोमीटर पर आवर, ऐसा कुछ आंसर आ जाएगा हम लोग का, ठीक है। तो देखिए प्रॉब्लम सेम होते होते कुछ टेक्निकली डिफरेंट हो गया, तो ये वाला डि-, मतलब हमने दिमाग में रखना चाहिए, ठीक है। मतलब कौन सा टाइम को आधा कर रहा है, कौन सा लेंथ को आधा कर रहा है, ठीक है। अच्छा, अब दूसरा अगला प्रॉब्लम देखते हैं। ये particle is moving in a circular path with a radius of seven centimetre. देखिए इतना तक पढ़े, शुरू करते हैं ड्रॉ करना। सर्कुलर पाथ होगा, रेडियस बोल दिया है आर होगा, बस पढ़े तो ड्रॉ कर लिए तो आसान हो जा रहा है प्रॉब्लम। ये लाइन बार बार को हमको नहीं पढ़ना पड़ेगा, पिक्चर देखेंगे समझ में आ जाएगा। What is the DISPLACEMENT, मतलब हम लोगों को DISPLACEMENT चाहिए, DISPLACEMENT इसको हम लोगों को निकालना है, ठीक है। When the particle crosses half of its circular path, मतलब सपोज इधर से चलना शुरू किया है तो चलते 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 आधा, आधा क्या होगा, यही पोर्शन पे आधा होगा ना, वही पोर्शन पे आधा हो जाएगा पार्टिकल का। अच्छा, तो, अ, when the particle crosses half of its circular path and when it's completes full of the circular path, अच्छा तो बोला है जब इधर आ जाएगा तब DISPLACEMENT कितना होगा, और फिर चलते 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 जब इधर आ जाएगा तो DISPLACEMENT क्या होगा, ठीक है। अच्छा, तो देखिए जब इधर आ गया तो DISPLACEMENT हम लोग क्या जानते हैं, DISPLACEMENT मतलब source point and end point, हम लोग देखे थे, ये दोनों हम लोगों को चाहिए, ठीक है। तो जब आधा पाथ कंप्लीट किया तो सोर्स पॉइंट था इधर और एंड पॉइंट था ये वाला, पर हाँ, हम लोग किए थे ना कि एकदम सीधा रास्ता जो होगा सोर्स पॉइंट और एंड पॉइंट के तरफ, यही वाला रास्ता। तो ये वाला रास्ता कितना हो गया, ये वाला रास्ता हम लोगों का हो गया टू आर, मतलब चौदह सेंटीमीटर। ठीक है, समझ गए, चौदह सेंटीमीटर हो गया हम लोगों का आधा केस में DISPLACEMENT. देखिए टेक्निकल क्वेश्चन है। अच्छा, and when it's completes full of its circular path, अब जब पूरा कंप्लीट कर लेगा तो एंड और सोर्स पॉइंट्स, सोर्स पॉइंट जो है वो सेम ही हो जाएगा, मतलब DISPLACEMENT हो गया हम लोगों का इधर, DISPLACEMENT हम लोगों का हो जाएगा जीरो। ठीक है, एकदम आसान सा है। अच्छा, तो ये particle is moving a circular path with radius of seven centimetre, what is the displacement when the particle crosses half of its circular path and when it's complete full of the circular path. तो सिंपल सा है, ठीक है, जो धीरे धीरे पढ़िएगा उसको धीरे धीरे दिमाग में घुसाइएगा, हड़बड़ी में नहीं, धीरे धीरे घुसाइए, ऐसा घुसाइए कि वो रह जाए, ठीक है, क्योंकि फिजिक्स यही है, छोटा छोटा चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अच्छा, अगला प्रॉब्लम देखते हैं हम लोग। Determine the value and direction and displacement of movement of an object moving ten root three meter to the east and ten root, uh, ten meter to the north. अच्छा, तो नॉर्थ आपको इधर उधर भागना पड़ेगा, तो थोड़ा ड्रॉ कर लेंगे तो आसान होगा। सपोज ऐसे ड्रॉ करते हैं ना हम लोग मैप में, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। तो क्या बोला है, देखिए मूव कर रहा था, अच्छा पहले मूव किया ईस्ट पे, अच्छा कर देते ईस्ट पे, सपोज इधर से स्टार्ट किया टेन रूट थ्री मीटर गया ईस्ट पे, ठीक है जी, ईस्ट, फिर गया दस मीटर नॉर्थ पे, अच्छा दस मीटर नॉर्थ पे चला दिया। सपोज ये वाला है ए पॉइंट, ये वाला है बी पॉइंट, ये वाला है सी पॉइंट। अच्छा, तो बोला क्या क्या चाहिए हम लोगों को, देखिए value and direction, uh, and displacement of movement, uh, of an object. अच्छा, तो डिस्प्ले ये वाला एंड नहीं होगा शायद, थोड़ा प्रॉब्लम है क्वेश्चन में। DISPLACEMENT का वैल्यू एंड डायरेक्शन चाहिए, ये वाला ऑफ होगा, हाँ, तो वैल्यू एंड डायरेक्शन चाहिए DISPLACEMENT का। तो DISPLACEMENT क्या होगा, DISPLACEMENT वही होगा, सीधा रास्ता, ठीक है, इधर से आके इधर गया, एंड पॉइंट ये हो गया, सोर्स पॉइंट ये हो गया, तो सीधा जो रास्ता हुआ वो हो जाएगा हम लोगों का DISPLACEMENT, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन चाहिए, वही राइट एंगल ट्रायंगल हो गया ना, तो DISPLACEMENT हो जाएगा हम लोगों का इक्वेशन बिठा देंगे ये वाला, तो आ जाएगा root over ten root three square plus ten square, ठीक है। जो जानते हैं ना हम लोग, जो, अ, ये वाला अगर 90 डिग्री होता है तो ये वाला कर, करने का कैलकुलेशन का फॉर्मूला। अच्छा, तो हो जाएगा, अ, 100 मल्टीप्लाइड बाई थ्री, तीन सौ प्लस इधर हो जाएगा 100, मतलब रूट ओवर चार सौ, मतलब हम लोगों का आ जाएगा 20 मीटर, मतलब ये, ये आ जाएगा 20 मीटर, ठीक है। अच्छा, अब डायरेक्शन चाहिए। डायरेक्शन मतलब क्या, देखिए इस तरफ जा रहा था फिर इस तरफ गया, मतलब घूम गया, कितना घुमा, सपोज थीटा एंगल घूम गया, ठीक है। सो देखते हैं टेन थीटा कितना आता है। टेन थीटा हम लोगों का आ जाएगा B C by A B, ये तो हम लोग जानते ही है, छोटे जब छोटे से तब से ही पढ़ रहे हैं, क्लास 9 10 से पढ़ रहे हैं। अच्छा, ten by ten root three, यही ना, यही आता है। तो आ जाएगा one by root three equals to आ जाएगा टेन थर्टी, मतलब थीटा आ जाएगा हम लोगों का 30 डिग्री, मतलब 30 डिग्री ये घूम गया है। यही हो गया हम लोगों का DISPLACEMENT का डायरेक्शन, ठीक है। आसान सा ही प्रॉब्लम था। अच्छा, कोई प्रॉब्लम होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अगला प्रॉब्लम देखते हैं। The edge point of a 3 centimetre long second hand, second hand मतलब, अ, क्लॉक सेकेंड हैंड नहीं है, ठीक है, क्लॉक का जो सेकेंड का कांटा होता है ना, ठीक है, वही वाला है। तो देखते हैं क्या है, एक सपोज क्लॉक है, अच्छा, the edge point of a 3 centimetre long second है, अच्छा सेकेंड का जो कांटा है सपोज 3 सेंटीमीटर लॉन्ग है, यूनिफॉर्म SPEED पे वो घूम रहा है, तो घूमता ही यूनिफॉर्म SPEED में ना, ऐसे ऐसे धीरे धीरे घूमता है। कितना टाइम लगाता है, जो 360 डिग्री वो घूमता है, टाइम कितना लगा है, सेकेंड का कांटा है ना, तो ऑब्वियसली 60 सेकेंड ही लगाएगा ना। हम्म, अब जो वेलोसिटी क्या है, जब ऐसे घूमता है तो जो वेलोसिटी, सॉरी वेलोसिटी नहीं, SPEED, SPEED है, SPEED क्या होगा देखिए, तो कितना पाथ वो घूम रहा है, वो जो टोटल पाथ घूम रहा है 2 पाई पाथ घूम रहा है ना, 2 पाई पाथ घूम रहा है, ठीक है। अगर मैं डिग्री के हिसाब से देखूँ 360 डिग्री मतलब 2 पाई, और अगर मैं लेंथ के हिसाब से देखूँ तो 2 पाई आर, यही वाला ना। तो देखिए, तो हम लोगों का SPEED आ जाएगा टू पाई आर मतलब हो जाएगा हम लोगों का थ्री सेंटीमीटर बाई कितना टाइम में घूम रहा है SPEED, मतलब SPEED मतलब हो गया ना जो लेंथ हो गया बाई टाइम डिवाइड करने, तो कितना टाइम में, साठ सेकंड में, ठीक है। तो ये आ जाएगा हम लोग का दस, तो पाई का वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर आता है, पॉइंट थ्री वन फोर ये सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा हम लोग का आंसर, ठीक है। अगला प्रॉब्लम, ये particle is moving along the X axis, X axis करने दीजिए मूविंग, एक्स एक्सिस मतलब इसका DISPLACEMENT from its origin follow. अच्छा, जो एक्स एक्सिस मतलब DISPLACEMENT क्या होगा, एक्स इक्वल्स टू दस बारह ऐसा ही तो कुछ होगा अगर हम डिफाइन कर देंगे एग्जैक्ट, और अगर डिफाइन नहीं कर पाए कुछ इक्वेशन बता दिए तो क्या होगा इक्वेशन, इक्वेशन हम लोगों को दिया गया है, इक्वेशन है x equals to eight t minus three t square, ये हम लोगों को बोला गया है, ठीक है। अच्छा, what is the average speed of the particle, average speed चाहिए तो हम लोगों को एवरेज SPEED चाहिए at t equals to zero to one, जब समय शुरू से मतलब जीरो से टी इक्वल्स टू वन इतना से इतना समय तक ट्रैवल करेगा उस, अ, मतलब वही वाला सिचुएशन पे एवरेज SPEED निकालना होगा। And at t equals to one second what is the instantaneous speed. अच्छा, वो तो बाद में देख रहे हैं हम लोग, पहला प्रॉब्लम देखते हैं। तो पहला प्रॉब्लम में एवरेज SPEED वाला इधर से इधर तक देखते हैं। अच्छा, तो देखिए जब when t equals to zero तब पार्टिकल का जो DISPLACEMENT है एक्स एक्सिस बराबर ही गया है ना, तो DISPLACEMENT होगा। सपोज उस समय में DISPLACEMENT x one equals to है हम लोगों का जब x at t equals to zero, मतलब क्या हो जाएगा, टी के इधर हम लोग, अ, eight into zero minus three into zero ही होगा ना, मतलब जीरो, मतलब शुरू में तो जीरो पे ही था, देखिए ये करने की जरूरत भी नहीं था, शुरू में जीरो पे ही था, ठीक है। तो पहले पहले शुरू में आप लोग सब कीजिएगा। अच्छा, अब when t equals to one then displacement शायद हम लोग पकड़ते हैं एक्स टू, तो एक्स टू मतलब हम लोगों का हो जाएगा एक्स, कब हो जाएगा जब टी इक्वल्स टू वन, मतलब यही जगह पे हम टी के जगह पे सब वन बिठा देंगे, तो eight into one minus three into one square, तो आ जाएगा एट माइनस थ्री हम लोगों का फाइव, ठीक है। अब सेंटीमीटर या मीटर कुछ भी होगा तो हम लोग वही बिठा देंगे, सपोज मीटर एसआई में सेंटी और सेकंड में ले लेते हैं। अच्छा, तो देखिए जब शुरू से टी इक्वल्स जीरो से टी इक्वल टू वन तक गया था, मतलब गया था पार्टिकल जीरो मीटर से पाँच मीटर तक, मतलब पार्टिकल का जो DISPLACEMENT है, DISPLACEMENT है मतलब जो जितना तक गया था वो कितना गया था, तो टी इक्वल्स टू जीरो से टी इक्वल्स टू वन तक पार्टिकल गया था x two minus x one equals to five metre, इतना गया था ना पार्टिकल। तो एवरेज SPEED तो एवरेज SPEED क्या हो जाएगा, फाइव हम लोगों का आ जाएगा बाई वन, ठीक है। टाइम, टाइम कितना है, टाइम तक मतलब ये वाला समझ लीजिए टी वन है, ये वाला समझ लीजिए टी टू है, तो T two minus T one हम लोगों का आ जाएगा कितना, one minus zero equals to one, और X two minus X one five metre, मतलब इतना तक गया था इतना समय में, ठीक है। तो SPEED हो जाएगा हम लोग का five by one metre per second, मतलब फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब दूसरा प्रॉब्लम देखिए, at t equals to one what is the instantaneous speed, ठीक है। तो इक्वेशन क्या था हम लोगों का, फिर से देख लेते हैं, x equals to eight t minus three t square, x equals to eight t minus three t square. अब बोला गया है at t equals to one जो इंस्टेंटेनियस SPEED है वो क्या है, जानते हैं हम लोग पिछले दिन देखे थे, ये वाला फॉर्मूला क्या होता है, D x by D T. और हम लोग ये भी देखे थे, ये ऐसा नहीं है कि D x by D T को डिवाइड कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। डी बाई डी टी एक मशीन है जिसके अंदर एक्स को डालेंगे तो दूसरा कुछ बना के हम लोगों को वापस करेगा। तो फॉर्मूला यही है। तो हम लोगों का क्या होगा, D S D x D T हम लोग का आ जाएगा D by D T eight t minus three t square equals to D by D T. हम लोग ऐसे करेंगे कि आप लोगों को कहीं पे कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, एकदम आसान सा, आसान सा एकदम हर मतलब हर जो लाइन है वो डिवाइड करके करके हम लोग छोटा छोटा करके ही आप लोगों को बताएंगे। धीरे धीरे हम लोग थोड़ा डिफिकल्ट प्रॉब्लम देखेंगे। थ्री टी स्क्वायर, तो हम लोगों का एट आ जाएगा इधर से, माइनस इधर से आ जाएगा थ्री आ गया, और टी स्क्वायर का करेंगे इंटू हम लोगों का टू टी आ जाएगा ना, तो एट माइनस सिक्स टी ये आ जाएगा। अब डी एक्स डी टी मतलब, मतलब इंस्टेंटेनियस जो SPEED है वो हम लोगों को कब निकलना है, निकलना है at t equals to one, ये वाला सेकंड पे। तो उस केस में हम इधर टी इक्वल्स टू वन बिठा देंगे ना, तो एट माइनस हम लोगों का सिक्स इंटू वन मतलब सिक्स, मतलब टू मीटर पर सेकेंड, ठीक। ये वाला प्रॉब्लम अच्छे से देख लीजिएगा, ये वाला, ये सब, सब इस टाइप का प्रॉब्लम ऐसे ही करना पड़ता है, ठीक है। तो हम लोग देख लिए आज का कुछ प्रॉब्लम, ठीक है। तो अगले केस में हम लोग थ्योरी भी करेंगे, प्रॉब्लम भी करेंगे। तो चलिए, थैंक यू।